हेलो दोस्तों, welcome to special study with Ram में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ब्रिक ब्रेकिंग अपडेट निकल कर आ रही है। DSSSB PGT vacancy 2022 new result cut off rejection notice 2022 को लेकर बड़ी अपडेट जारी की गई है। DSSSB PGT result cut off notice से जुड़ी हुई नए नए नोटिस जारी किए गए हैं, जो इस वीडियो के माध्यम से फुल ऑफिशियल अपडेट आपके साथ शेयर करने वाले हैं। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा, ऑल ओवर इंडिया लेवल से एंड टीचर्स रिक्रूटमेंट की सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए, खासकर DSSSB में जितनी टीचर्स रिक्रूटमेंट की लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराई जाती है, चाहे रिजल्ट हो, CUT-OFF हो या वैकेंसी से रिलेटेड जानकारियाँ दी जाती, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही में इस चैनल में आपको केवल टीचर्स से रिलेटेड सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट को प्रोवाइड कराया जाता है। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नाउ नहीं किया तो सब्सक्राइब नाउ जरूर से जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे जो भी नोटिफिकेशन हमारे द्वारा रिलीज की जाए तो जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। तो ठीक है दोस्तों, नौ नए नोटिस जो जारी किए गए बिल्कुल ऑफिशियल अपडेट एक एक विस्तार से शेयर करेंगे, आप वीडियो के इन तक बने रहें। यहाँ पे पहली नोटिफिकेशन देख लें जो कल देर रात तक नोटिस जारी की गई थी, रिजल्ट जारी किया गया है। रिजेक्शन नोटिस के रूप में 834 नंबर देख लें, educational and vocational guidance counsellor female के लिए जारी किया गया, जिनका पोस्ट कोड छत्तीस बटे बीस है। इन डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में देख लें जो जारी किया गया है। E B C G female post code छत्तीस बटे बीस के लिए देख लें। You are category में जो कैंडिडेटों को roll number rejection notice number देख लें और इनका रीजन भी देख लें, अलग अलग रीजन से दिए गए हैं जो इनके हैं। और साथ ही में ओबीसी कैटेगरी के लिए देख लें जो रोल नंबर दिए गए इनको रिजेक्शन नोटिस भेजा गया है और अलग अलग इनके लिए भी रीजन दिया गया है किस वजह से इनको रिजेक्शन नोटिस भेजी गई है। तो यहाँ पे देख लें और भी ऐसे कैंडिडेट हैं, तो ओबीसी कैटेगरी में छः ऐसे कैंडिडेट हैं। वहीं एससी कैटेगरी में देख लें ये रहे कैंडिडेटों के रोल नंबर और उसी के सामने उनका रिमार्क दिया है जो किसी कारणवश यहाँ पे देख लें जैसे दोस्तों master degree in psychology after cut off date, मतलब जो भी मास्टर डिग्री इस रोल नंबर में जारी की गई थी रिमार्क के रूप में वो CUT-OFF डेट के बाहर थे, इसके कारण इनको रिजेक्शन नोटिस भेज दिया गया है। तो इतने सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको रिजेक्शन नोटिस जारी की गई है। दूसरी नई नोटिस देख लें, इसमें भी रिजेक्शन नोटिस ही भेजी गई है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों जो रिजल्ट जारी किया गया रिजेक्शन नोटिस नंबर 845 educational and vocational guidance counsellor female के लिए जारी किया गया है, जिनका पोस्ट कोड छत्तीस बटे इक्कीस है। इन डायरेक्टेड एजुकेशन देख लें जो जारी किया गया है। तो ये रहे you are category का roll number, failed to upload e dossier. काफ़ी कैंडिडेट को बताता रहता हूं दोस्तों कि आप जो ई डोजियर जब दिया जाता है, जब भी मौका दिया जाता है किसी भी स्टूडेंट के लिए, तो सावधानी से उसमें अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करें। तो देख लें तीन ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके failed to upload e dossier हो गए हैं।
While every care has been देख लें taken is the preparing result D plus B reserves the right to the rectify error and the omissions and the detected at any stage. तीसरी नई नोटिस यहाँ पे देख लें जो जारी किया गया रिजल्ट के रूप में, मेन रिजल्ट नोटिस नंबर 843 educational and vocational guidance counsellor female के लिए जारी किया गया है, जिनका पोस्ट कोड छत्तीस बटे इक्कीस है। देख लें इसमें इनमें 118 वैकेंसियां रिलीज की गई थी, जिसमें यूआर की 24, ईडब्ल्यूएस में 2, ओबीसी में 56, एसटी में 17 और एसटी पर 19 और इंक्लूडिंग पीएचओएच के लिए जीरो जीरो, बीएच के लिए जीरो जीरो वैकेंसियाँ रिलीज की गई थी। जो इनका रिजल्ट जारी किया गया, इस रिजल्ट के अनुसार देख लें 73 ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको मौका दिया गया है इन इस पोस्ट कोड के लिए, जिसमें यूआर के 24 कैंडिडेट हैं और ओबीसी के लिए 27 है, एसटी के एससी के लिए 17 और एसटी पर 5 ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको जारी किया गया है, जिनमें से ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जो हैं दो नो क्वालिफाई कैंडिडेट, कोई भी ऐसे कैंडिडेट नहीं मिला जो क्वालिफाई है। यूआर में से 24 कैंडिडेट मिले हैं जिनको क्वालिफाइड हैं और इन्हीं के देख लें कौन सा इनके रोल नंबर दर्शाए गए हैं। ओबीसी में ऐसे 27 कैंडिडेट मिले जिनके मार्क्स क्वालिफाई मार्क्स के ऊपर हैं। वहीं एससी कैटेगरी के लिए 17 कैंडिडेट मिले और एसटी पर 5 कैंडिडेट मिले हैं जिनको कट ऑफ मार्क्स के ऊपर है। और इनके लिए यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों जो कट ऑफ जारी की गई है, तो देख लें यूआर में एक सौ उनचास दशमलव दो पाँच और ईडब्ल्यूएस में क्वालिफाइड कैंडिडेट नहीं, इसलिए कोई कट ऑफ नहीं जारी की गई। ओबीसी के लिए एक सौ पाँच दशमलव आठ पाँच, एसटी पर एससी पर छियानवे दशमलव पाँच सात और एसटी कैटेगरी पर बानवे दशमलव आठ एक इनकी कट ऑफ जारी की गई। कुछ कैंडिडेटों को वेटिंग पैनल में भी रखे गए हैं, कुछ कैंडिडेट जो वेटिंग पैनल लिस्ट में रखे गए हैं तो देख लें यूआर कैटेगरी में 5 ऐसे कैंडिडेट हैं जो वेटिंग पैनल में रखे गए हैं। ईडब्ल्यूएस में कोई सुटेबल नहीं मिले, ओबीसी के लिए सुटेबल कैंडिडेट नहीं मिले। एससी पर देख लें ऐसे 3 कैंडिडेट सुटेबल मिले, जबकि एसटी पर कोई भी कैंडिडेट सुटेबल नहीं मिला जिनको वेटिंग पैनल में रखे जाएं। वहीं यूआर में देख लें एक सौ छियालीस दशमलव नाइन नाइन इनकी कट ऑफ गई है, एससी पर चौरानवे दशमलव जीरो छः इनकी कट ऑफ जारी की गई है। तो इनके लिए बिग अपॉर्चुनिटी जारी की गई है इन कैंडिडेटों के लिए। देख लें एक मेल कैंडिडेटों के लिए जो रिजेक्शन नोटिस भेजी गई थी educational and vocational guidance counsellor female male के लिए, जिनका पैंतीस बटे बीस है पोस्ट कोड है। ये देख लें यूआर में देख लें 2 ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका ई डोजियर फैलेट हो गया था। वहीं ओबीसी में 2 कैंडिडेट हैं जिनको फैलेट नोटिस भेजा गया है रिजेक्शन नोटिस के रूप में, और एससी में एक ऐसे रोल नंबर हैं जिनको फैलेटेशन नोटिस जारी की गई है।
नेक्स्ट नोटिस यहाँ पे देख लो, जो ई भी सी जी के लिए जारी किया गया रिजेक्शन नोटिस नंबर आठ सौ सैंतालीस educational and vocational guidance counsellor male के लिए, जिनका पैंतीस बटे बीस है, ये देख लें। You are में दो ऐसे रोल नंबर हैं जिनको रिजेक्शन नोटिस भेजा गया, उनके सामने उनका रिमार्क दिया है कि किस वजह से इनको रिजेक्शन नोटिस भेजा गया है। वहीं देख लें ओबीसी में ऐसे एक रोल नंबर है जिनको रिजेक्शन नोटिस भेज दिया गया है। नेक्स्ट नोटिस यहाँ पे देख लें, मेन रिजल्ट जारी किया गया है नोटिस नंबर आठ सौ छियालीस educational and vocational guidance counsellor male post code के लिए पैंतीस बटे बीस के लिए जारी किया गया है। इसमें टोटल जो वैकेंसी एक सौ अंठानवे रिलीज की गई थी, जिनमें you are की अट्ठासी, ई डब्ल्यू एस की नौ, ओ बी सी की बासठ, एस सी की तेईस और एस टी की सोलह वैकेंसियाँ रिलीज की गई थी। देख लें तो एस टी जो ई डब्ल्यू एस के कोई भी कैंडिडेट क्वालिफाइड नहीं हुआ। You are में से छत्तीस कैंडिडेट मिले जिनको क्वालिफाइड मार्क्स मिले। और वहीं पे देख सकते हैं दोस्तों ओबीसी के लिए नौ कैंडिडेट हैं, एससी पर तेरह और एसटी पर दो ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पे देख लें जो इनकी कट ऑफ जारी की गई है, तो जो you are में जारी की गई है, यहाँ पे देख सकते हैं जो you are में जारी की गई है, तो ओ बी यू आर की एक सौ बीस दशमलव चार जीरो, ओ बी सी की एक सौ पाँच दशमलव तीन पाँच, एस सी की नब्बे दशमलव पाँच पाँच और एस टी पर निन्यानवे दशमलव आठ तीन इनकी कटाफ जारी की गई है। वहीं वेटिंग पैनल में भी देख लें कुछ कैंडिडेटों को रखा गया है जिनके रोल नंबर यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो वेटिंग पैनल में रखे गए हैं। नेक्स्ट नोटिस यहाँ पे देख लें, पीजीटी कॉमर्स फीमेल के लिए रिजल्ट जारी किया गया है। रिजेक्शन नोटिस नंबर आठ सौ इक्यावन PGT commerce female post code चौबीस बटे बीस इन डायरेक्टेड ऑफ एजुकेशन। यहाँ देख लें you are category में ये रहा है रोल नंबर और failure to upload e dossier हुआ है, जिसके कारण इनको रिजेक्शन नोटिस भेजा गया है। वहीं ओबीसी का एक कैंडिडेट है जिनको failure upload to e dossier के लिए रिजेक्शन नोटिस भेज दी गई है। नेक्स्ट देख लें आठवीं नई नोटिस जो जारी की गई पीजीटी कॉमर्स फीमेल के लिए जारी किया गया रिजेक्शन नोटिस नंबर आठ सौ पचास PGT commerce female post code चौबीस बटे बीस के लिए जो जारी किया गया है। ये देख लें S C category S T category का रोल नंबर जिसको रिजेक्शन नोटिस भेज दी गई है, तो अलग अलग नौ नोटिस भेजी गई है। ये देख लें उनकी सारी वजह दी गई है कि किस वजह से इनको रिजेक्शन नोटिस दिया गया है। नौवीं नोटिस यहाँ पे देख लें जो मेन रिजल्ट नोटिस नंबर आठ सौ उनचास जारी किया गया है PGT commerce female post code चौबीस बटे बीस के लिए इनडायरेक्टेड एजुकेशन की तरफ से। देख लें बत्तीस वैकेंसियाँ रिलीज की गई थी, जिसमें से ओबीसी की चौदह थी, यूआर की नौ, एसटी पर आठ और एससी पर एक, इंक्लूडिंग पीएचओएच के लिए भी एक एक और दो पोस्ट रिलीज की गई थी। जिनके देख लें ईडब्ल्यूएस में कोई भी सुटेबल कैंडिडेट नहीं मिला, यूआर में नौ कैंडिडेट, ओबीसी के लिए चौदह, ओबीसी पीएचओएच के लिए देख लें एक रोल नंबर और ओबीसी बीएच कैटेगरी के दो और एसटी एससी पर एक कैंडिडेट हैं और एसटी पर आठ कैंडिडेट हैं जिनको कट ऑफ मार्क्स के ऊपर मिले हैं, जिनकी कट ऑफ कुछ इस प्रकार से रिलीज की गई है। देख लें जो यूआर में है दो सौ बीस दशमलव जीरो छः, ओबीसी में दो सौ दो दशमलव पाँच पाँच, एस सी पर एक सौ निन्यानवे दशमलव पाँच आठ, एस टी पर एक सौ चौदह दशमलव नौ आठ, पी एच ओ एच के लिए दो सौ दशमलव जीरो आठ और बी एच के लिए एक सौ तैंतालीस दशमलव छः चार इनकी कट-ऑफ जारी रिलीज की गई है। वहीं वेटिंग पैनल में भी देख लें कुछ कैंडिडेटों को रखा गया है, जिसमें से यू आर कैटेगरी में दो कैंडिडेट हैं, ये दो के रोल नंबर, ओबीसी पर तीन ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको वेटिंग पैनल में रखे गए हैं। वहीं एससी पर एक कैंडिडेट, एसटी पर दो कैंडिडेट, पीएचओएच के लिए एक कैंडिडेट और पीएचबीएच कैटेगरी में कोई भी सुटेबल कैंडिडेट क्वालिफाइड मार्क्स के ऊपर नहीं मिला। वहीं देख लें यूआर में दो सौ उन्नीस दशमलव दो चार, ओबीसी में दो सौ दशमलव जीरो आठ, एससी पर एक सौ नवासी दशमलव चार एक, एसटी पर एक सौ दस दशमलव तीन चार, पीएचओएच के लिए देख लें एक सौ छिहत्तर दशमलव चार चार इनकी कट ऑफ आई हुई है। और बिग अपॉर्चुनिटी है सभी कैंडिडेटों के लिए इन नई नोटिस जो जारी की गई हैं, जो इस वीडियो के माध्यम से फुल ऑफिशियल अपडेट आपके साथ शेयर किया गया है। इनमें से आपकी कोई भी क्वेरी रहती है तो हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर अपडेट करें। Thank you.